हेलो फ्रेंड, आपको हमारे चैनल में स्वागत है। आप सबको नमस्ते फ्रेंड। तो आज हम बनाने वाले हैं Rajasthani channel में barfi. तो barfi banana बहुत सिंपल है फ्रेंड, और बहुत मैंने दो चीज़ में ये barfi बनाया है, क्योंकि अब Rakshabandhan आ रहा है फ्रेंड, तो barfi घर में ही बनाएँ और भाई को खिलाएँ। तो Rakshabandhan में हमने एक नया डिश बनाया है barfi. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाना बहुत सी बनाना शुरू करते हैं। तो सिर्फ दो चीज़ में हम बनाएँगे फ्रेंड barfi. तो ये देखिए मैंने आधी कटोरी mungfali लिया है और आधी कटोरी makhana है। तो हम पहले मखाने को भूज लेंगे, ज़्यादा नहीं भूजना है, थोड़ा करकरा करना है इसको। तो हम मखाने को पाँच मिनट भूज लेंगे फ्रेंड। पाँच मिनट भूनने के बाद निकाल लेंगे। उसके बाद हम इस mungfali भी भूज लेंगे। Mungfali को भी हमको थोड़ा सा mungfali को भूजना है फ्रेंड, क्योंकि mungfali थोड़ा आपके अच्छे से नहीं भूजेंगे तो कच्चे रह जाएँगे। तो mungfali भी हमारी भूज गई है। तो हम निकालें mungfali को, सारे छिलके निकालना है आपको। Mungfali और जो makhana है तो दोनों को मैं देखो मैंने मिक्सी में डाल दिया है और हम दोनों को पीस लेंगे फ्रेंड, पाउडर बना लेंगे। आपको एकदम महीन पाउडर बनाना है जिससे आप barfi बना सकें। और इसमें मैं इलायची डाल रही हूँ, चार इलायची मैं डाल रही हूँ फ्रेंड फ्लेवर के लिए। तो ये देखिए हमारी पाउडर बन के तैयार हो गई। आपको इसी तरह से मिक्सी में पीस के पाउडर बना लेना है फ्रेंड, तब आपकी barfi बहुत अच्छी बनेगी। तो हम इसको जो मैंने पाउडर बनाया इसको हम थोड़ा सा भूज लेंगे फ्रेंड दो मिनट के लिए, कि जो कच्चापन रहता है ना वो थोड़ा सोनापन हो जाता है। तो दो मिनट के लिए खाली हम भूजेंगे। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे फ्रेंड। और उसके बाद हम चाशनी बनाएँगे। तो चाशनी में सिर्फ मैंने आधी कटोरी mungfali लिया है और आधी कटोरी makhana लिया है फ्रेंड। तो उसी कटोरी से हम शक्कर भी लेंगे, आधी कटोरी, हमको शक्कर ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और आ, उसी कटोरी से थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, क्योंकि हमको चाशनी पतला नहीं बनाना है और सिर्फ एक तार का बनाना है। तो चलिए हम थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट फ्राई कर लेते हैं। जो हमने ड्राई फ्रूट कट करके रखा है तो ड्राई फ्रूट डाल लेंगे और फ्राई कर लेंगे फ्रेंड। कि ड्राई फ्रूट जब भी आप कोई मिठाई में डालें थोड़ा सा फ्राई कर लें तो क्या है ना अच्छी टेस्ट आती है और फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। तो हमने फ्राई कर लिया है और अब इसको हम निकाल लेंगे। और जो मैंने थोड़ा सा दूध गर्म करेंगे फ्रेंड, दूध में मैंने थोड़ा सा मावा रखा है, तो मावा को इस दूध में मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हम दो दो कलर की barfi बना रहे हैं, तो इसीलिए हम थोड़ा सा इसमें दो तीन चम्मच मैंने मावा रखा है फ्रेंड। तो मावा डाल के इसमें हम मिक्स कर लेंगे। ग्रीन मावा बना रहे हैं। और फ्रेंड ये मिठाई खाने में बहुत टेस्टी लगती है, क्योंकि अब त्यौहार ही आ रहे हैं फ्रेंड, बाज़ार में एक barfi बहुत महँगी मिलती है फ्रेंड, फिर भी बाज़ार से क्यों लाना जब आप घर में ही बना सकते हो। और बनाना कितना आसान है फ्रेंड, और आप सोचो हेल्दी भी कितना है। आप घर में टेस्टी मिठाई बनाए खा सकते हो, बाज़ार में पता नहीं कितनी दिन की बनी रहती है और पता भी नहीं चलता है फ्रेंड वो मिठाई ख़राब हो गया है क्या, तो हम लोग खा लेते हैं। और ये देखिए हमारी चाशनी तैयार हो गई है। तो हम चाशनी में जो मैंने पेस्ट बना के रखा था, मैंने पाउडर बना के रखा था, वो हम इसमें डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे फ्रेंड। आपको चाशनी को सिर्फ़ पाँच मिनट इसमें मिक्स करना है। उसके बाद फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक, शेयर और जितना हो सके फ्रेंड हमारा वीडियो शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा खाना recipe कैसा लगता है। तो मैंने इसमें ड्राई फ्रूट डाल दिया फ्रेंड, मिक्स कर लिया है। तो ड्राई फ्रूट मैंने डाल दिया है और उसके बाद फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा खाना recipe कैसा लगा। देखिए एक थैली ले लीजिए, आपके घर में जो भी कोई थैली होता है साड़ी की, वो थैली ले लें और उसमें थोड़ा सा घी लगा लें। उसके बाद जो मैंने पेस्ट बनाया है, बेटर बनाया है फ्रेंड, तो बेटर को हम इसमें बीच में डाल लेंगे। और फ्रेंड ये बर्फ़ी एक बार बना के खाओगे फ्रेंड क्या लाजवाब लगती है। सिर्फ कम समय में ये बर्फ़ी घर में ही बनाए फ्रेंड और अपना जो त्यौहार आता है इंजॉय करें। तो इस थैली पे मैंने डाल लिया है, अब इसको फैला लेना है फ्रेंड, हाथ से ना फैलाएं, जो दूसरा उधर थैली ज़्यादा है थैली से ही हम ढकेंगे और इसको फैला लेंगे, क्योंकि फ्रेंड गर्म है तो वो हाथ आपकी जल सकती है, तो ये ध्यान रखें। तो हमने आप बस मेरा वीडियो शुरू से पूरा देखें फ्रेंड, तभी आपको समझ में आएगा कि हमने ये बर्फ़ी कैसे बनाई है। इतनी रोल बर्फ़ी इतनी टेस्टी लगती है फ्रेंड, खाने में लाजवाब लगती है। तो ये थैली के माध्यम से हम इसको ढक लेंगे और इसको बेलम के हिसाब से हम बेल लेंगे। आपको ज़्यादा पतला करना है फ्रेंड तो आप ज़्यादा पतला कर लें, तो हम ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे फ्रेंड। अब देखिए मैंने बेल लिया है, तब जो मैंने ये बनाया था खोआ मावा, तो मावा में मैंने थोड़ा सा कलर वाला फ्रूट कलर डाला है फ्रेंड, कलर आने के लिए, क्योंकि ग्रीन बर्फ़ी बहुत अच्छी लगती है खाने में, मेरी फेवरेट है ग्रीन बर्फ़ी। तो इसको हम चारों पट्टी इसे फैला लेंगे और आपके मन में बताइए फ्रेंड कि आपको कौन सी बर्फ़ी पसंद है। तो ये देखिए ये मैंने ऐसे आपको फैला लेना है। मैंने थोड़ा सा सफ़ेद लाबड़ी भी रखा है तो उसको भी इस पर डाल के ऐसे फैला लेंगे और चारों पट्टी अच्छे से फैला लें कि जब हम इसको रोल करेंगे तो ये जब हम इसको रोल करके कट करेंगे फ्रेंड, और जब भी इसको रोल करें थोड़ा पाँच मिनट इसको ठंडा होने दें, उसके बाद कट करें, नहीं अगर गरम गरम करोगे आप तो ये टूट सकती है, तो ये आप ध्यान रखें। तो ये मैंने सारे फैला लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा जो मैंने सफ़ेद रखा है मावा, वो हम थोड़ा दो तीन चम्मच डालेंगे फ्रेंड। आप सोच रहे होगे ये इतना थोड़ा सा पतला है, इससे कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड। थोड़ा सा पतला इसलिए मैंने रखा है कि जो इसका फ्लेवर है, इसका जो अंदर का जो जूस है तो बर्फ़ी में अंदर तक जाए और आपकी बर्फ़ी लाजवाब बने, खाने में क्या लाजवाब लगती है फ्रेंड। तो इस तरह से आप घर में ही मिठाई बनाएं फ्रेंड, और त्यौहार में तो आप घर में ही बनाएं और बताएं ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारा खाना recipe कैसी लगती है फ्रेंड। तो देखिए हमारे ये मैंने पूरे फैला लिया है और हम ड्राई फ्रूट भी डाल लेंगे, ड्राई फ्रूट डाल के अच्छे से फैला लेंगे। उसके बाद इसको फोल्ड करना है फ्रेंड। आप ध्यान से देखें मैंने कैसे फोल्ड कर रही हूँ, तो आपको थैली से इसको निकालना नहीं, थैली से सही माध्यम से इसको आपको फोल्ड करना है।
और टाइट फोल्ड करें कि जो आप कट करोगे बर्फ़ी को तो आपकी बर्फ़ी एकदम लाजवाब कटे और अच्छी कटे। तो ये फ्रेंड रोल वाली बर्फ़ी है। ये बहुत लाजवाब लगती है खाने में फ्रेंड, और सिर्फ़ दो चीज़ से बनी है और एकदम कम समय में बन जाती है फ्रेंड। इसको बनाने में एकदम मेहनत नहीं लगता है और बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। अब इसको ठंडा होने के लिए हम दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं फ्रेंड, ठंडा होने दीजिए। उसके बाद हम आपको कट करके भी दिखाएँगे। तो ये देखिए हमारी बर्फ़ी ठंडी हो गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे थैली से बाहर और उसके बाद हम इसको कट करेंगे। कट करके आपको सर्व करके भी दिखाएँगे फ्रेंड। तो ये देखिए मेरी कितनी अच्छी बर्फ़ी कट हो रही है फ्रेंड और कितनी लाजवाब लग रही है, इतनी सॉफ्ट बना है फ्रेंड। जैसे हम बाज़ार में खाते हैं ना, बर्फ़ी हाथ में लेते ही टूट जाती है, उस हम सॉफ्ट बना है और कितनी रोल लग रही है। बीच में देखिए ग्रीन ग्रीन दिख रहा है फ्रेंड और इतनी इसकी अच्छी खुशबू आ रही है। जो हम बाज़ार से मिठाई लाते हैं खुशबू आती है, उस तरह से खुशबू आ रही है फ्रेंड। आप घर में ही बना के खाएँ फ्रेंड और बहुत समय, कम समय में, कम चीज़ में आप ये बर्फ़ी बना के खा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, हम भी नए वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक से बाय फ्रेंड, और नया वीडियो के साथ मिलेंगे हम। तब तक से बाय फ्रेंड।